नमस्कार दोस्तों सुआगर आप सभी का तिकिराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने MI4i पर SIM card not detected problem solve के से कर सकते हैं तो दोस्तों कई बर क्या होते हैं हम SIM card को insert कर देते हैं उसके बाद हम यह देखते हैं कि SIM card not detected तो हो सकते हैं SIM card में problem हो सकते हैं यार फिर अपकी device में हो सकते हैं तो आपको क्या-क्या solution करना होगा सब कुछ आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताने वाला हो अगर दोस्तों आपको भी यह problem solve करना है तो वीडियो को पूरा जरू देख लेना ठेक है वीडियो देखने के बाद दोस्तों आपको पता चल जाएगा कि क्या-क्या आपको करना है शुरू करने से पहले अगर अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया आई तो सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को क्लिक जरू करें यह आप उनलाइन पैसा कमाना चाते ही तो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लेम के रिगार्डिंग पर ट्विटर पर फॉलो करके मेसेज जरू कर लीजिए तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं इसका सॉलूइशन सबसे पहले तो दोस्तो आप डिवाइस को एक बार रिस्टार्ट करके देखिए रिस्टार्ट के बार प्रॉब्लेम सॉल्फ हो टाइट हो ठीक है नहीं होते हैं तो दोस्तो आप अपने सीम को एक बार इजेक्ट करके इंसर्ट करके देखिए ठीक है इंसर्ट करके देखे आपको सीम जो यह बाहर में निकल लेना है मुबाइल से उसके बाद दोस्तों दुबारा से आप सीम को भर के देखे अगर प्रॉब्लम सॉर्फ हो जाता है सीम का डिटेक हो जाता है तो ठीक है फिर भी प्रॉब्लम आ रहा है तो दोस्तों आपक कराइब करके कई बार दोस्तो क्या होता है एयर प्लेन मोट कर देने के बाद आपका जो नेट्रोक है वो सर्च करने लग जाते हैं ठीक है तो आप वो करके देखें तो इससे प्रयों canopy हो जाए तो ठीक है फिर भी प्रॉब्लेम आते हैं तो दोस्तों आपको क्यारना क्या आए कनेक्शन और शेरिंग पर जाए नेट्रोक सेटिंग को एक बार रिसेट करने की कोशिच कीजिए रिसेट वाइफ़ाई मुबायल नेट्रोक का उप्शन है उसमें जाएए रिसेट सेटिंग पर क्लिक करके फॉण पासवोड भर दीजें और उसके बाद OK करके इसको reset करके देखें ठीक है उसके बाद दोस्तों mobile को भी एक बार restart कर लीजे और sim card अगर detect हो जाते है तो आपका problem यहाँ पर solve हो जाएगा फिर भी दोस्तों आपको problem आ रहा है बार बार तो दोस्तों आप अपने sim को जो है दुबारा से eject कर लीजे यानि simply जो है customer care को call करके पूछ लीजे अगर आपके पास जो sim detect नहीं हो रहा है वह है एरटल का तो आप किसी दूसरे एरटल नंबर से call करके आप पूछ लीजेगा ठीक है तो वह आपको पता देगा कि उस दूसरे नंबर पे हुआ क्या है detect क्यों नहीं हो रहा है साइड आपका जो सी में वो यहाँ पर डियक्टिवेट हो चुका होगा ठीक है तो आपको रिजन बटाएगा तो उसके बाद आपको पता चल जाएगा कि यह problem की हो रहा है उसके बाद next पर आप problem को solve कर पाऊगे लेकिन मान लीजे उस दूसरे phone पे काम करें और आपके phone पे sim काम नहीं करे है तो फिर आप क्या कर सकते हैं तो दोस्तों आप जाईए आपने about phone पे और software को update कर लीजिए ठीक है software को update वगएरा करने के बाद दोस्तों आप दुबारा से sim को eject करके जो है आप insert करके देखें उससे आपका काम बन जाएगा problem भी solve हो जाएगा अगर sim का detect नहीं हो रहा है तो software update करने के लिए आपको वाइफाई का मदद लेना होगा ठीक है वाइफाई से जो है दोस्तों आप अपने software को update कर ले और उसके बाद दोस्तों आप देख लिजेगा problem जरू फिक्स हो जाएगा तो यह दोस्तों कुछ important solution जो है मैंने आपको दिया है try करके देखे कम जरू बन जाएगा तो आज के लिए बस इतना है thanks for watching